Hello everyone, welcome back to GK24। I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत ही अच्छे से आपने दिवाली सेलिब्रेट करी होगी और मेरी और GK24 की पूरी टीम की तरफ से आप सभी को हैप्पी दिवाली, दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। क्योंकि दिवाली से पहले वीडियो नहीं आ पाई थी तो मैं भी शायद मैं आपको विश नहीं कर पाया, तो इसलिए अभी कर दिया। तो एनीवे anyway, देखो आज के सेशन में हम क्या बात करेंगे। रीसेंट न्यूज़ जो है अब वो ये निकल के आई है कि इंडिया ने वोट किया है against Israel at United Nation. तो यहाँ पे यूनाइटेड नेशन में ना एक वोटिंग हुई थी किसी एक पर्टिकुलर चीज़ को लेकर, वो क्या है वो भी आपको बताऊंगा, लेकिन इंडिया ने ना उसमें साफ-साफ इसराइल का समर्थन नहीं किया है, ठीक है, इसराइल के अगेंस्ट में वोट किया है। और ऐसा क्यों किया है और ऐसा करना चाहिए था या नहीं, या फिर पूरा का पूरा मुद्दा क्या है, उस पर आओ बात करते हैं। तो देखो अभी जो है यहाँ पे देखो न्यूज़ पढ़ो पहले तो पूरी। यहाँ पे लिखा है India votes in favour of United resolution against Israel. तो यहाँ पे देखो आप कंफ्यूज, कंफ्यूज मत होना, यहाँ पे अगर कोई कंट्री यूनाइटेड नेशन के रेजोल्यूशन में, ठीक है, अगर फेवर में वोट करती है, ठीक है, तो इसका मतलब कि ऑटोमेटिकली वो इसराइल के अगेंस्ट में वोट कर रही है, ठीक है, इसराइल के अगेंस्ट में वोट कर रही है। तो इंडिया ने कैसे वोट किया है, यूनाइटेड नेशन के फेवर में, ठीक है। तो अगर यूनाइटेड नेशन के फेवर में वोट किया है तो मतलब इसराइल के अगेंस्ट में। तो यहाँ पे मुद्दा क्या था, मुद्दा ये था कि इजरायली जो सेटलमेंट्स हैं इन पैलेस्टीनियन रीजन, ठीक है, जो पैलेस्टीनियन टेरिटरीज है वहां पे इसराइल जो है जिस तरीके से सेटलमेंट्स बनाता जा रहा है, इस चीज़ को लेकर जो है मुद्दा पूरा ये था कि क्या ऐसा सही करना है, मतलब इजरायली जो फोर्सेज हैं, इजरायली जो है, इसराइल जो कर रहा है ये कि अलग-अलग जगह पे सेटलमेंट्स बना रहा है, पैलेस्टीनियन की टेरिटरी को अपने कब्जे में ले रहा है, क्या इसको ऐसा करना चाहिए या रोकना चाहिए। तो इसराइल के हमने अगेंस्ट में वोट किया है, ठीक है। यहाँ तक आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी, लेकिन नहीं आई तो कोई बात नहीं, अब थोड़ा सा और बात करते हैं। देखो ये मैप ना ना जाने मैं आपको कितनी बार दिखा चुका हूँ और अब तो आपको ये याद भी हो गया होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप जो ये मैप देख रहे हो ना, जिसमें ये ऑरेंज एरिया है, ये है इसराइल की ज़मीन, और ये जो पूरा मैप है ना, ये किसके अकॉर्डिंग है, ये है यूनाइटेड नेशन के अकॉर्डिंग। तो ये यूनाइटेड नेशन के अकॉर्डिंग ये मैप है, लेकिन आपको पता है इसराइल जो है ना इसको नहीं मानता, मतलब इस इंटरनेशनल एजेंसी की बात नहीं मानता और नहीं मानता कि ये क्या मैप बताती है हमारा, ठीक है। तो यहाँ पे ये अपना ही बॉर्डर और अपना ही जो है एक तरीके से एरिया दिखाता है। तो आप ये देख रहे हो कि ये जो है पूरा का पूरा मैप किसका है, ये है इसराइल का। और ये जो रेड वाला जो एरिया दिखा रखा है आपको यहाँ पे, ठीक है, वेस्ट बैंक और गाजा, वैसे तो बोला ये जाता है कि ये जो है पैलेस्टीनियन रीजन है, लेकिन यहाँ पर भी काफ़ी सारा कन्फ्लुएंस जो है वो किसका है, इसराइल का। मैं भी आपको दिखाता हूँ। देखो ये जो मैप देख रहे हो ना आप, सबसे फर्स्ट वाला, एक सेकेंड में थोड़ा सा वापस चलते हैं, पेन ले लेता हूँ। देखो यहाँ पे ये जो आप मैप देख रहे हो ना, ये ये देखो पैलेस्टीनियन रीजन है, जो ग्रीन वाला एरिया आपको दिख रहा है ये पूरा का पूरा पैलेस्टीनियन रीजन है। लेकिन जैसे जैसे टाइम बढ़ा, अब देखो इस मैप में देखो कि अब पैलेस्टीनियन रीजन है ना जो पहले से कम हो गया है, ठीक है, ग्रीन ग्रीन जो है केवल वही पैलेस्टीन वाला रीजन है। और फिर आगे चले तो आज मतलब आज के टाइम पे ना होना कुछ ऐसा चाहिए जो यूनाइटेड नेशन भी बोलता है, लेकिन आप देख रहे हो कि किस तरीके से इसराइल ने कितना बड़ा एरिया जो है कैप्चर कर लिया। और ये जो है ये वाला जो है यूनाइटेड नेशन भी मानता है, लेकिन अभी भी इसराइल लेकिन अभी भी जो है इसराइल इस चीज़ को नहीं मानता कि नहीं ये जो है हमारा मैप नहीं है, हमारा मैप कुछ ये है, ठीक है। तो अब आप यहाँ पे देखो पैलेस्टीनियन जो कि बोला जाता है कि जो वेस्ट बैंक वाला एरिया है ये पैलेस्टीनियंस का है, लेकिन एक्चुअल में जब आप पिक्चर देखोगे तो यहाँ पे देखो कितने छोटे-छोटे से आइलैंड्स जैसे दिख रहे हैं आपको, और ये जो आइलैंड्स हैं ये केवल यही बचे हैं जहाँ पे पैलेस्टीनियन जो लोग रहते हैं वो। तो अब आप देख रहे हो किस तरीके से जो है इसराइल धीरे-धीरे करके एक तरीके से पूरे पैलेस्टीनियन को मैप से ही गायब करता जा रहा है। और यहाँ पे यही नहीं, आप वापस उस मैप पे चलो, यहाँ पे आपको पता है कि ये जो नॉ ये गाजा है, एक सेकेंड मैं एक बार पेन ले लेता हूँ, ओके इतना देखो ये जो गाजा है, ठीक है, ये गाजा कुछ ऐसा दिखता है, ठीक है, एक तरीके से गाजा स्ट्रिप है ये। अभी जो गाजा है ना, यहाँ पे आपको पता है कि यहाँ से जो है डिवाइड कर दिया है, यहाँ पे अब पूरे की इस वाले एरिया में जो है कौन सी इजरायली फोर्सेज एंटर कर चुकी हैं। और यहाँ से जो है इन्होंने साउथ गाजा, ठीक है, साउथ गाजा और नॉर्थ गाजा में इसको डिवाइड कर दिया है, जहां से यहाँ पे जो है इजरायली फोर्सेज हैं और उन्होंने इसका कॉन्टैक्ट पूरी तरीके से ब्लॉक कर दिया है नॉर्थ गाजा और साउथ गाजा का। तो अब ज़्यादा मतलब इसमें कोई बड़ी बात नहीं है कि अभी पूरे टाइम मतलब थोड़े टाइम बाद इसराइल ये बोलेगा कि अब जो है हम अपने सेटलमेंट्स कहाँ बनाना चाहते हैं, नॉर्थ गाजा में। तो अगर जैसे ही नॉर्थ गाजा में वो अपने सेटलमेंट्स बनाएंगे तो वही अगेन कि वो क्या होगा कि ये सारा का सारा एरिया भी किसका माना जाएगा, नॉर्थ गाजा वाला इसराइल का, ठीक है। और अब ये ही नहीं, अभी मैं थोड़ा सा एक बार इरेजर ले लेता हूँ सो that ये ज़्यादा बहुत ज़्यादा ना दिखे आपको। देखो यहाँ से हटा देता हूँ क्योंकि मेरे को ऊपर वाले में ही एरिया में बात करनी है। देखो यहाँ पे आप जो ये वाला एरिया देख रहे हो, हाईलाइटर आ गया, ओके। देखो ये वाला जो एरिया देख रहे हो ना सीरिया में, देखो ये छोटा सा आपको एक एरिया दिख रहा होगा जिसपे ऐसे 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 लाइनें बनी है, राइट। ये जो एरिया है ना इसको बोला जाता है गोलन गोलन हाइट्स। तो ये कौन सा, ये सीरिया का मैप है, यहाँ पे देखो ये सीरिया है और सीरिया की ही जमीन है ये, ठीक है। और इस पर भी किसने कंट्रोल रख रखा है, इजराइल ने, ठीक है। तो इसी सारे पूरे मुद्दे के ऊपर कि जिस तरीके से इजराइल जो है लगातार अपना जो है टेरिटरीज जो है ऑक्यूपाई करता जा रहा है, ठीक है, जिस तरीके से सेटलमेंट्स बनाता जा रहा है, क्या ये सही है? ये बिल्कुल गलत है। और इसी चीज़ के ऊपर जो है यूनाइटेड नेशन की जो जनरल असेंबली है वहाँ पे वोटिंग होती है, ठीक है। जितने भी देश हैं, ठीक है, उन सभी ने अपना मत सामने रखा, वोटिंग करी और उस वोटिंग का रिजल्ट देखो ये निकल के आया। यहाँ पे आप देखोगे कि करीब 145 कंट्रीज जो हैं उन्होंने यूनाइटेड नेशन के फेवर में वोट किया, यानी कि वो ये मानती हैं कि इसराइल जो है गलत कर रहा है, ठीक है, ये जो सेटलमेंट बना रहा है इसराइल लगातार, ये गलत है और इसका जो है ये कंट्री मतलब समर्थन नहीं करती है। लेकिन बात करें अगेंस्ट में, तो अगेंस्ट में भी तो वोट किया होगा। जी हाँ, टोटल सात ऐसी कंट्रीज हैं जिसने अगेंस्ट में वोट किया है, यानी कि वो चाहती हैं या फिर उनका मानना है कि जो इसराइल कर रहा है वो सही है। और उनमें से एक तो खुद वही है, इसराइल ही है, क्योंकि वो भी तो वोट करेगा ना, तो उसने तो अपने फेवर में ही वोट किया है कि हम जो कर रहे हैं वो सही है। लेकिन इसके अलावा और कौन सी कंट्रीज हैं, तो एक है कनाडा, एक है हंगरी, एक है इसराइल खुद, और इसके अलावा मार्शल, माइक्रोनेशिया, नौरू और फिर है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका यानी कि यूएस, ठीक है। तो ये कंट्रीज है टोटल सात जिन्होंने क्या किया है, अगेंस्ट में वोट किया है, ठीक है। तो इस वोटिंग में ये सारा का सारा रिजल्ट निकल के आया कि इंडिया ने जो है किसमें अगेंस्ट में वोट किया है कि नहीं, इसराइल जो है वो गलत कर रहा है, इस तरीके से जो टेरिटरीज कैप्चर कर रहा है, जो पैलेस्टीनियन रीजन को जो अपना बनाता जा रहा है, ये गलत है, ठीक है। और जब ही इंडिया ने जो है वोट किया है, ठीक है, अगेंस्ट इसराइल, ठीक है, इंडिया का ने जो वोट किया है अगेंस्ट इसराइल, तो यहाँ पे बहुत सारी ऐसी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिन्होंने क्या किया है, इंडिया का समर्थन किया है, इंडिया को सराहना किया है कि इंडिया ने थैंक गॉड की जो है आ, मतलब यहाँ पे एक तरीके से अगेंस्ट में वोट किया है, क्योंकि इंडिया जो है एक हमेशा से एक ग्लोबली एक बहुत बड़ी पावर रहती है, एक बहुत आ, मतलब इनका जो आ, हमारा जो ओपिनियन है हम Indians का या फिर इंडिया एज अ कंट्री का, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट व्यू पॉइंट रखता है ग्लोबल लेवल पे, ठीक है, क्योंकि इंडिया को पूरे मतलब पूरा वर्ल्ड जानता है कि ये जो ह्यूमैनिटेरियन वर्क के अंदर हमेशा हम सबसे आगे रहते हैं, तो हमारा जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो हमेशा सबसे ज़्यादा मैटर करता है। तो यहाँ पे देखो, glad that India voted against Israel settlements in Palestine, eighteen abstain from United resolution. तो यहाँ पे बहुत सारे जो इंटरनेशनल एजेंसीज है उन सभी ने इंडिया की सराहना की है। लेकिन अभी चलो ये तो चीज़ हो गई, अब मैं जो है आप लोगों से जानना चाहता हूँ, ये तो मैंने आपको बता दिया कि किस चीज़ पे वोटिंग हुई, इंडिया का क्या पूरा मत था, लेकिन अभी जो है मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि आप लोग मुझे ये बताओ कि इंडिया ने जो है सही किया या गलत, ठीक है, इंडिया ने जो है सही किया या गलत। और दूसरी चीज़, अगर आपको लगता है कि कोई ऑल्टरनेट चीज़ होनी चाहिए थी, यानी हो सकता है ना इंडिया जो है एक न्यूट्रल पर्सपेक्टिव रखता, तो उसके बारे में आपका क्या ख्याल है, ठीक है। जो भी है, आप जो सा, जैसा भी सोचते हो, मैं चाहता हूं आप अपना कमेंट जो है ज़रूर लिखो कमेंट सेक्शन में, क्योंकि देखो जब भी मैं आपसे कुछ पूछता हूं ना तो आपका हमेशा से ओपिनियन कुछ ना कुछ रहना चाहिए, ठीक है। जब आपका ओपिनियन रहते हैं ना तो आपके अंदर एक तरीके से अंडरस्टैंडिंग डेवलप होती है, ठीक है। आपको जो है एक तरीके से आपका जो होराइजन है उसको ब्रॉड करता है, सोचने समझने की शक्ति, और ये सारे के सारे वो world affairs है जो आज आपके टाइम पे हो रहे हैं, ठीक है। तो आपका ओपिनियन हमेशा मैटर करता है, मेरे लिए करता है और हम सबके लिए करता है। तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जो भी आपका मन करता है, जैसा भी आपका मानना है, अपने व्यू पॉइंट्स मैं इनवाइट करता हूँ, ठीक है। तो ये था हमारे आज की एक शॉर्ट वीडियो जहाँ पे हमने जाना इसराइल के नेक्स्ट अपडेट की।
लेकिन यहाँ पे ये जो वोटिंग हुई इसका कोई रिलेशन नहीं था related to Israel Hamas war, ये तो केवल सेटलमेंट से रिलेटेड था, ठीक है। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर आप ऐसी ही वीडियोस पाना चाहते हो, मेरे साथ जुड़े रहना चाहते हो, तो बस यहाँ पे सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर देना, जिससे कि आप आने वाली मेरी कोई भी वीडियो मिस ना करो। और अगर आप कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, एक्स वाई जी कोई भी एग्जाम, चाहे एस एस सी, बैंक, रेलवे या फिर एफ एस एस ए आई या फिर कोई भी दूसरा एग्जाम, तो यहाँ पे इस ऐप को ज़रूर से डाउनलोड कर लेना, क्योंकि ये जो ऐप है आपका, ये आपको बहुत सारी चीज़ें प्रोवाइड करता है, जैसे कि बहुत सारे आपको M C Q, previous year question, इसके अलावा स्टडी मटेरियल, और तो और जो है मैं डेली बेसिस पे यहाँ पे करंट अफेयर अपलोड करता हूँ हिंदी एंड इंग्लिश में, लेटेस्ट डेट वाइज, ठीक है, डेट वाइज मिलते हैं आपको। तो ये सारे के सारे जो चीज़ें हैं आपको मिल रही हैं एक ही प्लेटफॉर्म पे, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, तो क्यों ना करें इसको डाउनलोड, राइट। तो मैंने क्या किया है, आपका थोड़ा सा काम आसान कर दिया है। डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है, वहाँ जाओ, इसको डाउनलोड करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। और ये थी हमारी आज की वीडियो, मिलते हैं जल्द अगली वीडियो में with a new and brand new topic.